रारपुर्थाना शेतर के गाउ रायपूर में वावर रामदास आश्रम धानसर धाम में मंदिर महंत राखवदास वे पुजारियों पर बीती रातरी करीब दो बजे साथ हतियार बंद बदमाशों ने हमला कर लूट की वारदात को अंजाम दिये जाने का मामना सामरे आया है मंदिर के महंत राखवदास ने बताये कि 30 अगस्त को रातरी में तकरीवन दो बजे के मदे मंदिर प्रांगण में रिवॉल्वर से लोटीट साथ नकाब पोश बदमाश महराज राखवदास की कमरे में प्रवेश किया इसमें राखवदास महराज वे पंडित रामदास सो पालिया वे तीसरा बदमाश उन्हें मारने लगा तब जाकर राखवदास ने बदमाशों को चावी दी बदमाशों ने अलमारी खोली वे उसमें रखी महराज की जोली में धाई लाख रुपे नगद जो मंदिर के निर्मान करने वे मूर्ती सापने के लिए कत्रित हुए इसके अलावा छे साल से रखी नोटों की माला एकटी थी जो अनुमाने तीन लाख रुपे गी थी जिनने वे ले गए और पंडित राखवदास की जोली वे गाड़ी के कागस वे आधार का जो मिला अभी साथ ले गए बदमाश जाते वक्त किसी को भी ना बताने की धंकी दे कर गए जब ये बदमाश मंदिर से निकल गए तबराखवदास ने वही पर दूसरे मंदिर प्रांगण में सो रहे पुजारी कालूराम शर्मा को पूरी गटना की जानकारी दी फिर उन्होंने गाओं के कुछ लोगों के पास फोन किया गाओंवालोंने मोका देखकर पुलिस को सूछना दी जिस पर थाने से कुछ पुलिस कर्मी आए लेकिन इतनी बड़ी लूट के बाद भी ततारपु धाना दीकारी ने सुवा नौ बजे तक मो का मुआइडा करने की ज़रूरत तक नहीं समझे जिससे ग्रामिनों में रोश्व्याप्त है सुवा थाने की एसाई शिवद्याल वे इब्राहिम वे पुलिस कर्मियों ने मोके पर पहुँचकर घटना का जायजा लिया जिसके बाद आश्रम महंत वे पुजारियों के भयां भी ले लिये गए इस दौरान सरपंच प्रतनीदी करतार सिंग, उपसरपंच राम उता चौधरी, दया राम, अशोग, जुमलार राम सहित बड़ी संख्या में ग्राम वासी मौजूद रहे देड़ से दो के वीच में साथ बदमास आये हैं जिसमें चार रोडेड थे आप चावी देते हो या कहा रखा है नहीं तो मैं आपको गोली मार दूँए जब उन्हें ज्यादा मारने लगे हम लोगों ने चावी निकाल जे उन्हें देंदी करीब तीन लाग टी माला थी डाइलाग रुपे केस थे दो गूंची थी सोने की अठाई जार रुपे अलग थे किसी को पैजान थे मारा जुन में तो ना भाई अग जब माक्स में थे यहां तक क्या आपक्स लगाय होगे थे कि मात्माजें के साथ मारा पिट भी क्यों नहीं है आपके साथ नहीं मेरे साथ